जैसा कि आपने हमारे पहले वीडियो में देखा कि हमने फिटिंग के पूरी प्रक्रिया पार कर ली थी, अब इस तरह सारे कपलर और वायर को एड़ करने के बाद हमारा डिवाइस इस तरह इंडिकेट करेगा, इस मिन्स कि हमारे डिवाइस अब लग चुकी है, अब इसमें ह जो हम इस कनेक्टर के थुरू अपने डिवाइस में लगाएंगे, अब डिवाइस को हम कट से बाहर रिलीव करने के लिए, बटन को 3 शेकंड पुस्ट करके रखें, यह ओन क्या, रेड कलर इंडिकेशन, फिर गाड़ी की जो भी स्पीट पे हमें सेट करना है, गाड़ी को उसी स्पीट पे ले आकरके फिर पुस्ट करेंगे और यह कट लग जाएगा, यह कट लग चुका है, जी इस तरह हम अपने प्रोग्रामर को सरल तरीके से और सिंपल तरीके से इसमें अपनी स्पीट को सेट कर सकते हैं, होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आप स्विफ्ट में, स्विफ्ट डिजल में होवल का सरल तरीके से स्पीट लिमिटर लगा करके काम को कर सकते हैं, धन्यवाद, सुक्रिया, ठैंक्यू